दोस्तो आप लोग में से बहुत सारे लोग ये बोर हैं कि CGL की वेकंसी आई और बढ़ गई MTS की वेकंसी आई और बढ़ गई GD की वेकंसी आई और बढ़ गई लेकिन CHSL की वेकंसी उतना ही कैसे हो सकता है इसमें क्यों नहीं बड़ोती हो सकता क्योंकि जितने भी यह वेकरेंसी है वो सभी SAC की वेकरेंसी है बसी यह iqlam की जो वेकरेंसी वह भी virencesी है इसमें भड़ोती ये वेकेंसी आपके 4500 वेकेंसी है ठीक है 4500 वेकेंसी है इसमें भी बढ़ने की संभावनाएं दिखाई जा रही है जैसा मंतराला से और भी डिफेंट मंतराला से इसमें और भी व्योरा मांगा जा रहा है चुकि ये वेकेंसी जब निकली थी तो वो व्योरा काफी दिनों प आपको ये ध्यान में रखनी है कि इसमें भी वेकेंसिया बढ़ेगी तो अच्छी खबर है तमाम जो SSC की हम वेकेंसि की बात करें तो सभी वेकेंसिया निकल चुकी है और अच्छे खासे नंबर में जितना हम expect कर रहे थे उससे काफी जारा नंबर में निकले हैं आप इसको कर देंगा तो यहां पर पहले सारही गार था सारही बारा हो गया यहां पर सी जीएल में 40,000 के यानि की वैकेंसिया तो काफी है बट आपको क्या करना है कि आपने आपको इस तरह से अपर करना है कि कि द्रुदा को कहीं न कहीं एक जगह आपको फिट कर लेनी है तो आपका जो रास्ता है वो आसान हो जाएगा चल यह सीजियल का मैं मानता हो कि थोड़ा सा पेपर टफ होगा या उसमें आभी एक्स्पिरियंस नहीं है तो नहीं हो पाएगा लेकिन मतलब थोड़ी नहीं कि आपको पढ़ना ही नहीं है कम से कम क्वालिफाई तो करना ही पढ़ेगा नहीं तो अच्छी ख़बर है CHSL की वेकेंसी बढ़ेगी और जो भी एससे रिलेट जितने भी न्यूज है इस चैनल पर कवर होंगे मैं खुद SSC स्पिरेंट रहा हूँ मैं खुद SSC को क्रेक किया हूँ CHSL CGL का मेंस दिया हूँ और CHSL और MTS को जोइन नहीं किया था मैंने बताया नहीं देने गया था क्योंकि ओवियर से जाता तो ऐसे भी फेल हो जाता तो बस एक देखने के लिए कि क्या GD में कितना स्कोर रहता है शुरुआत में क्या होता है ना कि सभी वेकेंस या भर दिये जाते हैं आप इलिजिबल हो या ना हो कोई फरकी नहीं पड़ता है तो ज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देजाएगा रिक्वेस्ट कर रहा हूं वह तो आपकी मर्ची है कोई उंगले पकड़के थोड़े न करवा सकता है चलिए ठीक है तो नेक्स वीडियो मिलते हैं तब तक कलिए जैए